नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है, हम पर डे के बेसिस पे answer writing करते हैं UPSC MAINS के लिए, और हमारे जो वीकेंड्स रहते हैं उसमें हम लोग ऐसे राइटिंग की प्रैक्टिस करते हैं। तो आज मैं सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि इस लेक्चर में हम लोग करने वाले क्या-क्या हैं। सबसे पहले हम लोग जो क्वेश्चन आज का मेंस answer writing के लिए आपको दिया था उसका डिटेल में एनालिसिस करेंगे, उसका मॉडल आंसर क्या हो सकता है, उस आंसर का स्ट्रक्चर कैसे आपको प्रिपेयर करना है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। दूसरा, हम लोग हमारे जो पेड यूजर्स हैं उनकी कॉपीज़ का एनालिसिस करेंगे, किस तरह से वो अपने आंसर में और इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं और क्या-क्या उन्होंने गलतियां कर रखी हैं उसके बारे में हम लोग आपसे डिस्कस करेंगे। तीसरा, हम लोग जो क्वेश्चन मुझसे क्वेरीज पूछते हैं लोग उसके बारे में मैं उनके आंसर दूंगा लास्ट के क्वेश्चन के, आ, इस वीडियो के अंत में। तो बने रहिए pr publication के साथ। एक छोटा सा एडवर्टाइजमेंट है आपके लिए, अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो pr publication के साथ जुड़िए और सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आप ये सारी यूपीएससी की प्रिपरेशन फुल कर सकते हैं। उसमें आपको ऑप्शनल के नोट्स, एनसीईआरटी के नोट्स और हिंदू के आपको पर्सनल गाइडेंस आपको मिल जाती है। सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें कोई इंस्टीट्यूट आपको फ़ोन गाइडेंस नहीं देता। इसमें आपको हम लोग एक अपॉर्चुनिटी देते हैं कि आप हमें डायरेक्टली फ़ोन पे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपने जो भी क्वेरीज होती हैं उसको रिजॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि यूपीएससी की प्रिपरेशन में गाइडेंस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैटर करता है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के क्वेश्चन के साथ। देखिए, उससे पहले मैं एक चीज़ बोलता हूं कि अगर आपकी क्वेरीज़ हैं तो मुझे वीडियो के अंत में कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और मैं सबसे आशा करता हूं कि जितने भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। अगर आप नए हैं तो पुराने जो यूजर्स हैं वो लाइक कीजिए वीडियो को और कमेंट सेक्शन में कुछ भी कमेंट कीजिए, रैंडम कमेंट कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए और अच्छा कॉन्टेंट ला सकें। तो रिक्वेस्ट आपसे है कि लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। चलिए शुरुआत करते हैं आज के डिस्कशन के साथ इस लेक्चर में। सबसे पहले जब भी हम लोग क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं तो उसके पहले क्वेश्चन को रीड करते हैं और उसमें कीवर्ड्स और की फ्रेजेस निकालने की कोशिश करते हैं। तो हमारी शुरुआत वही रहेगी। क्वेश्चन है आज का, define public orders with respect to violence in the north east Delhi gives key point to the public order in Delhi. तो सबसे पहली बात है, हमने पब्लिक ऑर्डर को डिफाइन करना है। क्वेश्चन डायरेक्टली आपको क्वेश्चन दे दिया है कीवर्ड, वो है पब्लिक ऑर्डर। और दूसरा आपने बात करनी है कि जो नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में कम्युनल वायलेंस हुए थे उसके बारे में, दिल्ली में जो पब्लिक ऑर्डर है वो अदर स्टेट से किस तरह से डिफरेंट हो जाता है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो मीन्स देखिए, क्वेश्चन बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बहुत सारे लोग इस क्वेश्चन में भटके भी थे और आज मैं आंसर इसलिए लेके आया हूँ कि थोड़ा ये क्वेश्चन डिफरेंट है इन कंपेरिजन टू अदर जो क्वेश्चंस थे। देखिए, इसमें सबसे पहली बात है जो हमारा जो कीवर्ड था वो है हमारा पब्लिक ऑर्डर, और जो क्वेश्चन ओरिएंट होगा हमारा वो Delhi public order in Delhi के से मीन्स आपका पब्लिक ऑर्डर होगा बट उसको डायरेक्ट कौन करेगा आपका public order in Delhi, means उसके अगर अराउंड ही हमारा क्वेश्चन रिवॉल्व होगा। उसके अलावा आपको लिखने की ज़रूरत नहीं थी। बहुत लोगों ने आंसर लिख रखा है, अच्छा लिख रखा है बहुत लोगों ने, बट क्या है बहुत लोग अपने पाथ से भटके हैं, उन्होंने काफ़ी चीज़ें बता दी हैं, राइट के बारे में ज़्यादा लिख दिया है, बट हमने क्या बात करनी है पब्लिक ऑर्डर इन दिल्ली। तो इतना माइंड में आप ध्यान रखें, सिर्फ हमें पब्लिक ऑर्डर के बारे में बात करनी है, ज़्यादा राइट राइट्स के बारे में नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में किस कारण से राइट हुए थे ये ज़्यादा डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं थी आपको। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन के स्ट्रक्चर के साथ। आपको कीवर्ड आपको मिल चुका है और दूसरा उस कीवर्ड को डायरेक्ट करने वाला भी फ्रेज हमें मिल चुका है। तो पब्लिक ऑर्डर इन दिल्ली, उसके अराउंड ही हमारा आंसर रिवॉल्व करेगा। तो वीडियो को अंत तक देखिए और हमारे साथ बने रहिए। सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि स्ट्रक्चर ऑफ आंसर किस तरह का होना चाहिए। तो अभी जितने भी यूजर्स इस वीडियो को देख रहे हैं अपनी अपनी आंसर शीट अपने सामने रख लीजिए ताकि आप खुद अपने आप को एग्जामिन करें और मेरे साथ उस चीज़ को मैच कर सकें, अपनी गलतियों को खुद एनालाइज कर सकें। क्योंकि पेड यूजर्स की मैं गलतियां तो एनालाइज करता ही हूं, क्योंकि आ, वो पेड यूजर्स हैं, उनकी एनालाइज मैं रोज़ देखता हूं, पर जो हमारे नॉन पेड यूजर्स हैं वो भी इस चीज़ को देख सकते हैं। जो भी आपने आंसर लिखा है उस चीज़ की कॉपी को लाइए और मेरे साथ उसको एग्जामिन कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को पॉज कर लेना अगर आप देखना चाहते हैं तो, अपने आंसर को मैच करना चाहते हैं तो आप ज़रूर देखिए इसको। स्ट्रक्चर ऑफ आंसर, सबसे पहले जो हमारा है वो है पब्लिक ऑर्डर। सबसे पहले हम भी जब भी आंसर लिखते हैं तो हमने कीवर्ड को जो पब्लिक ऑर्डर है उसको डिफाइन कर देंगे। तो सबसे पहले हमने आंसर को डिफाइन कर दिया अपने वर्ड्स में, राइट, जो एक सूटेबल डेफिनेशन हो सकती है उसके बारे में हमने लिख दिया। तो आप भी यूज कर सकते हैं डेफिनेशन, एक अच्छी डेफिनेशन, इंस्टीट्यूशन की डेफिनेशन जो होती है, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन की वेबसाइट्स की डेफिनेशन बेसिकली, या किसी डबल बड़े इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन की आप डेफिनेशन यूज कर सकते हैं, वो काफ़ी ज़्यादा ऑथेंटिकेटेड और बहुत अच्छी डेफिनेशन मानी जाती है, तो आप उसका इस्तेमाल करिए। उसके बाद बात करेंगे हम लोग पब्लिक ऑर्डर के बारे में कि पब्लिक ऑर्डर कैसा है, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में क्या-क्या प्रोविजंस हैं, उससे रिलेटेड वो चीज़ें हम लोग लिखेंगे। तो सबसे पहली बात है, मैंने पब्लिक ऑर्डर क्या है मैंने बता दिया कि पब्लिक ऑर्डर एक स्टेट लिस्ट में आता है। तो सिंपल सी बात है, स्टेट का पार्ट है, इसमें सेंटर का कोई रोल रहता नहीं होगा। तो उसके बाद हम लोग पब्लिक ऑर्डर के बाद अगर एक फुल फ्लेज्ड स्टेट है तो उसमें पब्लिक ऑर्डर हमारे सेवन शेड्यूल के बारे में, इसके बारे में बात की गई है। आर्टिकल जो 19 है उसका सबसेक्शन 2 है ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, वो भी एक तो पब्लिक ऑर्डर के बारे में बात करता है। तो ये हमारा जो सेकंड पार्ट हो गया क्वेश्चन का, जो इंट्रोडक्टरी पार्ट है उसमें पब्लिक ऑर्डर को हमने डिफाइन कर दिया। दूसरा हमने डिफाइन कर दिया कि कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस क्या है पब्लिक ऑर्डर से रिलेटेड। अब बात करनी है हमने स्पेशल केस क्या है दिल्ली का जो डिफरेंट बनाता है दिल्ली को इन कंपैरिजन टू एक फुल फ्लेज्ड स्टेट से। वहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली भी है, आपकी स्टेट असेंबली भी है, बट वो एक फुल फ्लेज्ड स्टेट के रूप से किस तरह से डिफरेंट हो जाता है उसके बारे में कुछ आर्टिकल्स हैं उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो तीसरा पॉइंट आता है स्पेशल केस ऑफ दिल्ली। तो उसमें हम लोग बात करते हैं कि जो special national capital territory of Delhi है उसमें आर्टिकल 239 डबल ए के अंदर स्पेशल दिल्ली को एक स्पेशल स्टेट स्टेटस का दर्जा दिया गया है। दूसरा एक छोटा सा एक्सेप्शन है इसमें कि स्टेट स्पेशल स्टेटस है तो मीन्स एक फुल फ्लेज स्टेट की तरह ये काम नहीं करेगा। दूसरा, उसको डिफाइन करने की ज़रूरत नहीं है, वो समझे है कि आर्टिकल 239 ए है, उसके अंदर क्या प्रोविजंस है, वो उसमें पूरा टोटल लिखने की ज़रूरत नहीं है। तो इतना लिख के आपका जो होता है कि एग्जामिनर को समझता, उसको आता है इतना कि वो जो एग्जामिनर आपकी कॉपी चेक कर रहा है उसको पता है कि इस 239 आर्टिकल ए के अंदर क्या है। उसके बाद है कुछ एक्सेप्शन था उसके अंदर, वो प्रोविजन है जैसे क्रिमिनल सीआरपीसी का one, one twenty nine and one thirty जो प्रोविजंस है वो कुछ पावर देता है स्टेटल मजिस्ट्रेट को, जो हमारे स्टेट में नहीं है वो, तो इस तरह से कुछ डिफरेंट बनाता है। दो प्रोविजंस ऐसे हैं जो स्पेशल बनाते हैं दिल्ली को इन कंपैरिजन टू अदर एक फुल फ्लेज्ड स्टेट से। ये हमारा हो गया प्रोविजन की दिल्ली के पब्लिक ऑर्डर के बारे में बात करती है। अब हमने जो क्वेश्चन का जो इंटरनल पार्ट था अगर मैं देखूं तो उसमें बात कर रखी है violence in north east Delhi. तो सबसे पहले थोड़ा सा बेसिक आपने देना पड़ेगा बैकग्राउंड, तो कॉमन सा बैकग्राउंड है, आप भी इसको लिख सकते हैं। More than twenty peoples have been killed in, ये भी लिख सकते हैं कि आप इसको और छोटा भी बना सकते हैं कि कम्युनल वायलेंस हुए थे नॉर्थ एंड ईस्ट दिल्ली में, जिसमें काफ़ी लोगों की जानें गई थी। और वायलेंस किस कारण से हुआ था, इसमें सिटीजनशिप जो अमेंडमेंट एक्ट था 1956 में, उसमें अमेंडमेंट जो हो रहे थे उसके खिलाफ ये चीज़ें हो रही थी। अब बात करते हैं हम लोग कि मेन जो क्वेश्चन की जो पार्ट है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो सबसे जो क्वेश्चन का पार्ट आता है reason of public order failure in Delhi. तो वायलेंट क्लैशेस हुए थे उसके अंदर है, तो उसके रीजंस क्या थे, क्योंकि सिंपल सी बात आपको बताना पड़ेगा ना रीजंस क्या थे, तभी तो हम लोग उसके बारे में ज़्यादा डिस्कस कर पाएंगे। तो रीजंस मैंने कुछ लिख रखे हैं public order and police directly under. देखिए जो एक फुल फ्लेज्ड स्टेट होता है उसमें स्टेट जो गवर्नमेंट होती है उसके हाथ में होता है पब्लिक ऑर्डर, बट क्या है एक special status two thirty nine A double A article के अंदर जो दिल्ली गवर्नमेंट है, जो दिल्ली है वो स्पेशल स्टेटस के है, उसके अंदर पब और तो सारे लॉज मेकिंग वो बना सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव कर सकते हैं, बट जो आपका मेन प्रोविज़न रहता है पब्लिक ऑर्डर एंड पुलिस, वो आपके डायरेक्टली कंट्रोल में किसके आती है, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आती है, जिसे आप बोलते हैं यूनियन गवर्नमेंट। दूसरा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सी अमंग पीपल भी आती है, जो दूसरा पॉइंट मेरा सब पॉइंट है। देखिए अपने आप पॉइंट्स को रिफाइन कर सकते हैं, मेरे पॉइंट्स के साथ मैच कीजिए, और क्योंकि देखिए धीरे धीरे आपको अपने पॉइंट्स को भी रिफाइन करना है। अब ये देखिए जो अभी आप पॉइंट लिख रहे हैं वो बहुत कुछ अच्छे हो सकते हैं, कुछ बेटर नहीं हो सकते, उसको और रिफाइन कैसे करना है तो आप मेरे साथ मैच कर सकते हैं। आप भी धीरे धीरे जब आंसर लिखेंगे तो आपके आंसर भी और अच्छा रिफाइन हो जाएगा। तो बात करते हैं दूसरा जो पॉइंट है religious orthodoxy among people, because उसी कारण से कम्युनल राइट है तो रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सी तो है पीपल के अंदर, तो ये दूसरा पॉसिबल रीजन हो सकता है पब्लिक डिसऑर्डर का। तीसरा हम लोग बात करते हैं power tussle between centre and Delhi government. इसमें काफ़ी ज़्यादा रहता है, एलजी का काफ़ी ज़्यादा रोल रहता है काफ़ी चीज़ों में, जैसे पब्लिक ऑर्डर है और आपका पुलिस वो आपके यूनियन गवर्नमेंट का, तो उस बीच में काफ़ी ज़्यादा पावर टसल रहती है आपके दिल्ली गवर्नमेंट और यूनियन गवर्नमेंट के बीच में। तीसरा अगर मैं बात करूं तो slackness in delivery of services, lethargy in enforcement of laws at the time of the administration. Simple सी बात है, जब ज़रूरत होती है एडमिनिस्ट्रेशन को उसमें काफ़ी ज़्यादा लेथार्जी देखी जाती है, मीन्स बहुत सुस्तपना के साथ वो काम करते हैं। अगर मैं चौथे पॉइंट की बात करूं तो adequacy, inadequacy of administration enforcing constitutional station traditional. Simple सी बात है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव है वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो राइट्स होते हैं सिटीजन का, उनका एडुकेट की तरह इन्फोर्समेंट नहीं कर पाता है, प्रॉपरली उसका इन्फोर्समेंट नहीं हो पाता है। अगर मैं तीसरा एक पॉसिबल रीज़न मानूं, जो चौथा लास्ट पॉसिबल रीज़न हो सकता है, वो है fake news and hate speeches circulation in media. Means media में काफ़ी ज़्यादा हेट स्पीच और या फेक न्यूज़ फैलती है। आपके सोशल मीडिया के अकाउंट्स में अगर आप देखेंगे, फेसबुक ओपन कर लें या ट्विटर ओपन कर लें या कोई भी ऐसा सोशल अकाउंट या मीडिया ही को देखा तो वो एग्जागरेट करके दिखाती है चीज़ों को, तो वो नहीं होना चाहिए कम्युनल राइट्स के दौरान। तो ये पॉसिबल रीज़न है public order failure in Delhi. अब मैं बात करता हूँ, देखिए सबसे पहली बात हमने रीज़न को डिस्कस कर लिया। अब बात करेंगे हम लोग मेजर, क्या मेजर्स ले सकते हैं जिससे कि हम लोग ऐसे जो कन्फ्लिक्ट होते हैं या दिल्ली में ही या दिल्ली से बाहर भी किसी स्टेट में हो रहे हैं, तो किस तरह से अवॉइड किए जा सकते हैं उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। देखो सबसे पहली बात है, क्वेश्चन हमारा दिल्ली गवर्नमेंट के अराउंड ही रिवॉल्व करता है, तो हम लोग बात करेंगे दिल्ली गवर्नमेंट के बारे में ही। तो हमारा need of comprehensive reforms in constitutional mechanism related to Delhi. तो ये सिंपल सी बात है, आपने अगर आपने ऊपर प्रोविजंस देखे तो उसमें क्या बोला था हमने, ऊपर वाले ही पॉइंट को रिफाइन कर रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि उनमें एक कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म्स आने चाहिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैकेनिज्म है जो दिल्ली और यूनियन गवर्नमेंट के बीच में, मीन्स जो आर्टिकल्स स्पेशल प्रोविजन थे तो उसके अंदर जो पब्लिक ऑर्डर और पुलिस का है वो भी इसके अंदर आना चाहिए, उसमें एक कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म्स आने चाहिए। हमने ये नहीं कहा कि इस दिल्ली को एक प्रॉपर फुली स्टेटहुड का दर्जा दे देना चाहिए, वो बात नहीं कर रखी है हमने। हमने बात कर रखी कॉम्प्रिहेंसिव रिफॉर्म्स, वो रिफॉर्म्स कैसे भी हो सकते हैं वो गवर्नमेंट खुद चुनेगी। तो हमने एक पॉजिटिव आउटकम देने की कोशिश की है अपने आंसर को। सेकंड बात करूं तो several stakeholder have to work in harmony. Stakeholder क्या होते हैं, जो हमारे सोसाइटी के लोग होते हैं, जितने भी और लोग होते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन, इंस्टीट्यूशन, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन, ये सारी चीज़ें भी इसके अंदर आ जाती है, तो उनमें हारमोनी में काम करने की ज़रूरत है। तीसरी बात करूं तो है ना, effective, efficient, accountable and well equipped police system की ज़रूरत है। मीन्स हमारा जो पुलिस सिस्टम होना चाहिए वो बहुत बढ़िया होना चाहिए, उनको, उनके पास आ, आ, जितने भी वेपन्स होती हैं या उनकी मशीनरी होती है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए, वेल इक्विप्ड होनी चाहिए आपके पुलिस सर्विस। क्योंकि आपने देखा कि दिल्ली राइट्स के दौरान एक पुलिस आ, के जो होता पुलिस पर्सनल होता है उसकी भी हत्या होती है, तो आप उस चीज़ को देख सकते हैं, तो उस चीज़ के लिए भी आप ले सकते हैं। ये civil society which is vibrant about its right and duties, तो ऐसा कुछ पॉइंट लिख सकते हैं। एंड लास्ट पॉइंट है जो हमारा ऊपर का पॉइंट था, रीजन के अंदर ही हमने मेजर्स को भी दे दिया, and alert and responsible media की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है हमें, तो इस चीज़ को आप इसमें लिख सकते हैं। और जो क्वेश्चन को मैंने एंड किया है, political leadership of our country should come together to evolve a consensus in political conduct which would enable peaceful resolution of conflict for Overall maintenance of public order. इस तरह से मैंने अपना छोटा सा एक कंक्लूजन दे गया। आप भी कुछ लिख सकते हैं, कंक्लूजन आपका थोड़ा ऑप्टिमिस्टिक होना चाहिए तो आप भी उस जैसा ही लिख सकते हैं। क्वेश्चन को मैंने एंड किया है, internal security is the foundation of peace and development of the nation. तो इस तरह से मेरा आंसर ख़त्म हो जाता है आज का जो क्वेश्चन था। मैंने इसमें टोटली डिस्कस किया। बहुत लोग कह रहे थे मुझसे कि सर आप डिस-, डिस्कस नहीं करते हैं, अपना मॉडल आंसर नहीं देते हैं। तो आज मैं आपका आंसर लेके आया हूँ क्योंकि मुझे आज लगा कि ये क्वेश्चन डिफरेंट है, आपको इसका आंसर मुझे देना चाहिए ताकि आप और अच्छे अपने आप को एनालाइज कर सकें। चलिए सेकंड पार्ट की तरफ मूव करते हैं। जो क्वेश्चन का जो मैंने अपने इस लेक्चर में बात की थी वो है हमारे जो पेड यूजर्स हैं उनकी कॉपीज़ को एनालाइज करना। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारी जो कॉपी आती है वो है ऐश्वर्या जी की। आज बहुत कम लोगों ने इस आंसर को लिखा, मुझे समझ सकता हूँ ये थोड़ा क्वेश्चन डिफरेंट था इन कंपैरिजन टू अदर जो क्वेश्चन दिए थे मैंने। ऐश्वर्या जी ने आंसर लिख रखा है। तो सबसे पहली बात है, ऐश्वर्या जी ने क्वेश्चन को स्टार्ट किया है, पब्लिक ऑर्डर को डिफाइन किया है। उसके बाद इन्होंने कम्युनल के बारे में बात करती है, एक्ट के बारे में बात करती है, सिटीजनशिप 2019 के बारे में बात करती है। बट इन्होंने क्या कर रखा है, चीज़ों को एक साथ मिसमैच मीन्स एक क्लैरिटी के साथ नहीं लिख रखा है, काफ़ी चीज़ें एक साथ लिख दी हैं। सेक्शन 129 सीआरपीसी सब चीज़ एक साथ, और ना इसमें मेजर्स हैं आपके और ना ही रीजन्स हैं, और एक अच्छा आंसर नहीं दिखता है मुझे जो यूपीएससी डिमांड करती है। तो इसमें आपको बहुत सारी इंप्रूवमेंट करनी है, तो आप मेरे आंसर के साथ इसको मैच कीजिए। अब बात करते हैं रवीना तक, जो हमारे रेगुलर हैं, जो लिखती हैं, इन्होंने बहुत अच्छा लिख रखा है, पब्लिक ऑर्डर लिख रखा है, उसके बाद इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजंस लिख रखे हैं। बट इन्होंने क्या है प्रॉब्लम जो आ, उसके बाद नॉर्थ ईस्ट दिल्ली राइट्स के बारे में लिख रखा है, उसकी हिस्ट्री के बारे में बात कर रखा है, पब्लिक ऑर्डर क्या है उसके बारे में बता। अगर रवीना तक जी, अगर आप इस प्रोविजन को पब्लिक ऑर्डर जो स्टेट सब्जेक्ट है उसको ऊपर लिखती तो आपका आंसर और बेटर हो सकता था। अगर मैं बात करूँ तो provisions of public order in Delhi, ये काफ़ी ठीक लिख रखा है इन्होंने, चैलेंजेस लिख रखे हैं और वे फॉरवर्ड के दिन क्वेश्चन को ख़त्म करने की कोशिश की है। देखिए जो वे फॉरवर्ड जो चैलेंजेस हैं उसके अंदर आपने ये लिखना है रीजंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर्स के बारे में लिखना था कि आपने देखा हेडिंग्स ये चैलेंजेस नहीं बना सकती थी, आप यहाँ पर हेडिंग बना सकती थी कि क्या क्या रीजंस हैं, क्योंकि आपने ओवरऑल क्या बताना है आपको पब्लिक ऑर्डर इन दिल्ली, और थोड़ा सा कुछ सब पार्ट आपने वॉयलेंस के बारे में बता कि वॉयलेंस दिल्ली में क्यों हुआ, राइट, उसके बारे में थोड़ा सा डिफाइन आप कर सकती थी अपने आंसर में। अभी बात करता हूँ निवेदा निवेदा की सॉरी निवेदिता का मैं आंसर पढ़ता हूँ। तो इन, ये इनका जो हेडिंग्स होती हैं मुझे बहुत बढ़िया लगती हैं, ये हेडिंग्स बहुत अच्छी लगती हैं। तो पब्लिक ऑर्डर को डिफाइन कर रखा है इन्होंने, और लास्ट में उसके बाद सेम सेक्शन के अंदर ही दिल्ली पब्लिक ऑर्डर के रिगार्डिंग भी चीज़ें को लिख दिया है। अब बात कर रखा है इन्होंने what led to Delhi riots, simple, simple सी बात है, जो रीजन्स हैं वो इन्होंने डिफाइन कर दिए हैं कि किन कारणों से कारण जो दिल्ली में है वो राइट्स हुए। तो इन्होंने क्या करा, इंसिडेंट को ज़्यादा हाईलाइट किया है, जो रवि निवेदिता जी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इंसिडेंट के बदले हमें ज़्यादा इंसिडेंट पे ध्यान नहीं, हमें रीजंस के बारे में बात करें, क्योंकि यहाँ पर हमारा एडमिनिस्ट्रेशन मैकिनरी का भी फेलियर आपको दिखता है अगर आप उस क्वेश्चन को देखें, क्योंकि हमारा ज़रूरी नहीं है ना कि इंसिडेंट तो हुए बट इंसिडेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कौन है, गवर्नमेंट है, पुलिस है, तो इनकी भी मशीनरी कहीं फेलियर दिखती है हमारे को, एडमिनिस्ट्रेशन मशीनरी फेलियर दिखती है, तो आप इस चीज़ को इंक्लूड कर सकती हैं। अब बात करते हैं दिल्ली राइट के बारे में मैंने लिख रखा है, इन्होंने बहुत ज़्यादा एग्जैगरेट आपने कर दिया है कि दिल्ली राइट में क्या क्या हुआ था, वो चीज़ डिफाइन करना ही नहीं था, हमें पब्लिक ऑर्डर के बारे में ज़्यादा डिफाइन करना था। उसके बाद how to overcome the riots के बारे में बात करते तो इन्होंने मेनली आपने फोकस करी है राइट्स के बारे में, हमने पब्लिक ऑर्डर को फोकस करना था, तो इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान दें। और आपने जो क्वेश्चन को एंडिंग दी है peaceful government, government first duty and the highest obligation is public safety, इसके बारे में लिख रखा है, काफ़ी बढ़िया थॉट है, आर्नोल्ड का है, तो ये अच्छा थॉट है, मुझे अच्छा लगा आंसर की एंडिंग के लिए। तो एक पॉजिटिव आउटकम के साथ आप आज क्वेश्चन को फिनिश किया है। बट आप याद रखें कि हमें दिल्ली के राइट्स को ज़्यादा एग्जैगरेट नहीं करना था, हमने पब्लिक ऑर्डर के बारे में ज़्यादा कुछ लिखना था, उसमें रीजंस और मेजर्स आप लिख सकती थी। उसके बाद हम लोग लिपिका जी का जो आंसर है उसके बारे में देखेंगे। लिपिका जी ने जो क्वेश्चन स्टार्ट किया है वो पब्लिक ऑर्डर के साथ स्टार्ट किया है। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के बारे में लिख रखा है कि क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है पब्लिक ऑर्डर इन दिल्ली के बारे में। जो आर्टिकल जो सिक्स्थ है हमारा, वो आर्टिकल सेवन्थ है जो हमारा, वो कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है फुल फ्लेज स्टेट के, वो दिल्ली स्टेट के लिए नहीं है, वो फुल फ्लेज स्टेट के लिए इस चीज़ को आप ध्यान में रखें। Reasons of riot in North Delhi, उसके बारे में उन्होंने लिख रखा है। रीजन है फेलियर का लैक ऑफ, इन्होंने मेजर्स रीजंस लिख रखे हैं कि पब्लिक ऑर्डर जो दिल्ली में, नॉर्थ ईस्ट दिल्ली में क्यों फेल हुआ उसके बारे में लिख रखा है। पॉइंट और अच्छे हो सकते थे और आप रिफाइन और पॉइंट बना सकती थी। उसके बाद बताते हैं सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर के बारे में बात करके एंड सम सजेशन के बारे में दिख रखा है, तो काफ़ी ज़्यादा इन्होंने ठीक ठाक आंसर लिख रखा है। एक जो आंसर होना चाहिए वो एवरेज आंसर जो है ये इन्होंने लिख रखा है लिपिका जी ने। दूसरे बारे में बात करूँ तो हमारे जो शंकर हैं उन्होंने पब्लिक ऑर्डर को डिफाइन किया है। उसके बाद एक छोटी सी चार्ट के अंदर बहुत कुछ अच्छा इन्होंने इन्फॉर्मेशन दे दी कि लॉर्डर लॉ एंड ऑर्डर सबसे पहले आता है, उसके बाद आता है पब्लिक ऑर्डर। मीन्स इन्होंने डायरेक्टली ये बता दिया कि जो दिल्ली में राइट्स हुए थे वो डायरेक्टली इन्होंने एक चार्ट के थ्रू बता दिया, एक आ, इसके थ्रू बता दिया कि pub law and order failure के कारण ही दिल्ली में राइट्स हुए, पब्लिक ऑर्डर का फेलियर ही हमारा कि लॉ एंड ऑर्डर का फेलियर ही क्या है, राइट्स का कारण बनता है। तो इन्होंने बहुत अच्छे से डिफाइन कर दिया, मुझे अच्छा लगा कि एक बड़े छोटे से डायग्राम में इन्होंने बड़ी इन्फॉर्मेशन दे दी। बैकड्रॉप के बारे में बता देते हैं कि सिटीजनशिप अमेंडमेंट के कारण क्या, उसको इन्होंने फिर दोबारा से एक्सप्लेन कर दिया है। तो इसमें आप इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, इनको पॉइंट वाइज में नीट और क्लीन लिखें। शंकर जी मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, और जो पॉइंट है उनको और कन्फाइन करें, छोटे से बुलेट पॉइंट के रूप में आंसर को कंप्लीट करें। और जो पॉइंट है आपने ठीक लिख रखे हैं, और बट जो उन पॉइंटों को ही आपने एक्सप्लेन ज़्यादा कर दिया है वो चीज़ की ज़रूरत नहीं थी। उसके बाद आती है हमारी आकांक्षा जी की कॉपी आती है, इसमें हम लोग पब्लिक ऑर्डर इन्होंने डिफाइन किया है।
बैकग्राउंड्स ऑफ दिल्ली वायलेंस बहुत अच्छा स्टार्ट कर रखा है। यहाँ पर आर्टिकल की इन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस भी लिखते हैं कि वो article 19 B, right to state to maintain public order by imposing reasonable restriction, उसके बारे में लिख रखा है जो क्वेश्चन की डिमांड है। उसके बारे में लिख रखा है इन्होंने provision related to public order in Delhi, तो डब-, उसके बारे में इन्होंने लिख लिया कि seven schedule of the constitution में बात करते हैं कि स्टेट, आ, उसके बारे में बात करते हैं। फिर, आ, public order, uh, come under the state list but Delhi in a different case, उसके बारे में लिखता है कि उसमें रीजंस क्या हैं public order failure in Delhi के कारण, तो उन्होंने लिख रखा है constitution limitation, power tussle, right. बहुत सही रीजन लिख रखे हैं कि जो आंसर आप एक मेंस UPSC MAINS के लिए एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो आंसर आप इस चीज़ में मिलता है आपको। वे फॉरवर्ड के अंदर लिख रहे हैं, दिखता है कि वे फॉरवर्ड इनका और बेटर हो सकता था, नए पॉइंट्स को इंक्लूड कर सकती थी ये, बट इन्होंने वे फॉरवर्ड लिख रखा है। इन्होंने अबव द एवरेज, अगर मैं सभी आंसरों में से देखूं तो इन्होंने अबव द एवरेज आंसर लिख रखा है। काफ़ी जो पॉइंट बना रखे हैं, जो स्ट्रक्चर होना चाहिए आंसर का, वो सब चीज़ इसमें इन्होंने इंक्लूड कर रखी हैं और एंडिंग के साथ इस क्वेश्चन को ख़त्म किया, तो मुझे अच्छा लगता है इनका आंसर काफ़ी बढ़िया आंसर लिख रखा है। एक है जो हमारे सुनील कुमार हैं, हिंदी माध्यम से हमारे, तो ये लिखते हैं, इन्होंने काफ़ी ज़्यादा कुछ लिख रखा है और पॉइंट्स बहुत अच्छे लिख रखे हैं। सबसे पहले इन्होंने, अ, सार्वजनिक अव-, अ, व्यवस्था के बारे में बता रखा है कि क्या होती है, उसको डिफाइन किया है इन्होंने। उसके बाद धाराएं बता रखी हैं, बट मैं आपसे ये करूंगा रिक्वेस्ट कि इसमें 19 देखिए धाराएं तो आपने बता रखी है, इसमें कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस आपने ऐड कर रखा तो कुछ और अच्छा ऐड कर सकते हैं। इसमें आप पुलिस एक्ट की धारा के बारे में ज़रूर नहीं लिखना था आपने, ये ज़रूरी नहीं है, इसमें क्वेश्चन की डिमांड नहीं है। मुख्य पृष्ठभूमि के बारे में लिख रखा है, फिर कारण बता रखे हैं इन्होंने, ठीक ठाक आंसर लिख रखा है जो समाधान हो सकते हैं। देखिए शंकर जी, आपसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने पॉइंट्स को और रिफाइन कीजिए, स्ट्रक्चर आपका ठीक है ना, और हेडिंग्स बहुत अच्छी बनाई है, थोड़ा सा और हेडिंग्स में इंप्रूवमेंट करने की आपको ज़रूरत है। उसके बारे में बात करता हूं तो हिराल सोलंकी जी के बारे में बात करता हूं तो ये भी पब्लिक ऑर्डर से स्टार्ट करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन, फिर दिल्ली के बारे में बात करते हैं, रीजंस के बारे में बात करते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिटेशन क्या हो सकती हैं। ये बहुत अच्छे पॉइंट्स लेकर के इनका भी जो आंसर है बहुत बढ़िया आंसर लिखा है, एक स्ट्रक्चर्ड फॉर्म में आंसर आपको दिखता है। इसमें आप ये इंक्लूड कर सकते थे हिराल जी, सोलंकी जी, आप अगर इसमें बैकड्रॉप्स दे देते कि रीजंस क्या हैं, उसके ऊपर आप दे देते कि दिल्ली में राइट्स किस कारण से होते हैं, अगर छोटा सा भी एक हेडिंग्स हो जाती है, पॉइंट हो जाता तो आपका आंसर और बेटर हो सकता था। उस चीज़ को आपने मिस किया है, उस चीज़ को आप इंक्लूड इसमें कीजिए। और जो पॉइंट इंटरनल पॉइंट हैं काफ़ी बढ़िया हैं, अच्छे पॉइंट आपने लिख रखे हैं। वे फॉरवर्ड के अंदर आपने लिख रखा है, बहुत अच्छा लिख रखा है, मुझे वे फॉरवर्ड आपका अच्छा लगा, जो जो पॉइंट आपने इंक्लूड कर रखे हैं वो बहुत बढ़िया लिख रखे हैं आपने। उसके बाद जो आपने क्वेश्चन की एंडिंग कर रखी है, और मैं सबसे कहता हूँ कि फ्रेजेस का इस्तेमाल कीजिए आपके एंडिंग में, अगर नहीं आ रहा तो तब उन केस में आप लिख सकते हैं कुछ, बट फ्रेजेस से आपका आंसर और बढ़िया हो जाता है। दिस वॉज, अब देखिए, this was all about the today's detail analysis of the today's question. तो आज हम लोग लास्ट का जो पार्ट है उसमें डिस्कस करने वाले हैं आज के क्वेश्चन को जो हमसे यूजर्स पूछते हैं, जिसने मुझे कमेंट किया। तो अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख लिया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में मुझे वीडियो के यूट्यूब की वीडियो में आप कमेंट कीजिए, वहाँ पर कुछ भी कमेंट कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए और अच्छा कंटेंट ला के आएँ। दूसरा, अगर आप अपनी क्वेरीज में, अगर आप पेड यूज़र नहीं हैं तो आप अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में, वो भी हमसे पूछ सकते हैं। तो आज की जो एक क्वेरी आई थी मेरे पास, सबसे पहले जो मैं है वो पॉलीगैमी के बारे में बात की थी। तो मैं उनसे बताता हूँ, ए के जी का कमेंट आया था तो उसमें पॉलीगैमी जो है वो 1956 में ही उसको बैन कर दिया गया, बट उसमें दो प्रोविजंस ऐसे हैं, मुस्लिम्स के लिए वो फोर वाइफ्स रख सकते हैं, मींस पॉलीगैमी मुस्लिम के लिए अलाउड है, जो मुस्लिम रिलीजन से बिलोंग करते हैं उनके लिए पॉलीगैमी अलाउड है। दूसरा, स्टेट ऑफ गुजरात गोवा में पॉलीगैमी बाईगैमी अलाउड है, वहाँ पर हिंदू और मुस्लिम्स, हिंदू और जो अदर रिलीजन्स हैं वो बाईगैमी, हिंदू को भी अलाउड है बाईगैमी के लिए। तो दो स्टेट ऐसे हैं, जैसे नहीं दो स्टेट नहीं, गोवा सॉरी गोवा और मुस्लिम रिलीजन के अंदर पॉलीगैमी और गोवा स्टेट में के अंदर बाईगैमी अलाउड है हिंदुओं के लिए भी, ये बात है। दूसरा जो क्वेश्चन है तो किसी एक यूजर का, अनुष्का जी का क्वेश्चन आया था, आई थिंक सो, मुझे नाम याद आ रहा है। तो उन्होंने क्वेश्चन पूछा था कि इंटरनल सिक्योरिटी के लिए सर हमें कहाँ से बुक पढ़नी चाहिए और इसका स्टैटिक पोर्शन कहाँ से कवर कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि जो इंटरनल सिक्योरिटी जो टॉपिक है वो काफ़ी ज़्यादा डायनेमिक टॉपिक है। मेनली आपका हिंदू बेस रहता है, आपका करंट बेस इंटरनल सिक्योरिटी रहता है। स्टैटिक पोर्शन के बारे में बात करूँ तो आपको इंस्टीट्यूट देखना चाहिए, गूगल में सर्च मारना चाहिए, institute for defence and analysis की एक वेबसाइट है, वहाँ आप स्टैटिक पोर्शन कवर कर सकती हैं, देख सकती हैं इसके बारे में। और दूसरा, अगर आपको बुक पढ़नी है तो चैलेंजेस टू इंटरनल सिक्योरिटी के बारे में, वो है आपकी अशोक कुमार की बुक का नाम ही है challenges to internal security by Ashok Kumar. इस चीज़ को पढ़ सकती है और हिंदी न्यूज़पेपर को आप रोज़ फॉलो करती हैं तो ये सारी चीज़ें आप उस चीज़ के थ्रू टैकल कर पाएंगे इंटरनल सिक्योरिटी वाला पोर्शन। तो this was all about the lecture analysis and आपके जो क्वेरीज थी उसको मैंने इसमें आंसर देने की कोशिश की है। I hope you like the video, do like share and subscribe to the channel. Thank you so much. इसी तरह हमारे साथ बने रहिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, कुछ भी कमेंट कीजिए जो आपके मन में आ रहा है, बट कमेंट जरूर, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है। जय हिंद, जय भारत।